Welcome back everyone to our brand new episode of Watchy News, जहां हम हॉलीवुड से रिलेटेड सभी तरह की छोटी से बड़ी न्यूज़, अपडेट्स एंड रूमर्स के बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, इस वीक कुछ ज़्यादा अपडेट्स तो नहीं आई, बट हाँ, जितनी भी अपडेट्स हमें मिली हैं वो काफ़ी मेजर अपडेट्स हैं। वन मोर थिंग, अब से हम Spiderman No Way Home movie से निकल कर आई किसी भी स्पॉइलर को कवर नहीं करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ साथ आपका भी Spiderman No Way Home movie देखने का मूड बिल्कुल भी स्पॉइल हो। इसलिए उसके स्पॉयलर्स को साइड में रखकर हम इस वीक की बाकी सभी अपडेट्स के बारे में आगे आज की इस वीडियो में जानेंगे, जैसे कि Spiderman No Way Home movie का अर्ली बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन क्या है, जॉनी डेप और एम्बर हर्ड की ब्रेकअप कंट्रोवर्सी पर बेस्ड एक documentary series Wolverine return in MCU and और बहुत सी मूवीज भी इस मंथ हिंदी एचडी प्रिंट के साथ रिलीज होने वाली हैं। तो ऑब्वियसली अगर इन अपडेट्स को मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक पूरा देखना। और हाँ दोस्तों, इन अपडेट्स के साथ बहुत सी ऐसे भी अपडेट्स हैं जो हम सिर्फ अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ही शेयर करते हैं, जैसे कि स्पाइडरमैन नो वे होम से रिलेटेड सभी स्पॉयलर्स आपको वहां देखने मिल जाएंगे। साथ ही अगर आपके इस किसी पर्टिकुलर सीरीज या मूवी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप वो भी हमें डीएम करके पूछ सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लेकिन उससे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। And with all that said, चलिए हमारे इस वीक की सभी अपडेट्स का सेशन शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हर बार की ही तरह इस वीडियो की भी शुरुआत करते हैं मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के साथ, क्योंकि आज की हमारी वीडियो मोस्टली एमसीयू के अराउंड ही रिवॉल्व करेगी। वेल, तो इस वीक से ही Marvels की Hawkeye सीरीज रिलीज होने जा रही है, जिससे रिलेटेड ये तीन नए कैरेक्टर पोस्टर्स और ये दो प्रोमो पोस्टर्स रिलीज किए गए हैं, जिनके मुताबिक ये सीरीज इसी वेंसडे से डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज होगी और इसके अंदर टोटल छह एपिसोड्स होने वाले हैं। एंड उनमें भी पहले दो एपिसोड्स आपको इसके रिलीज डेट पर ही देखने मिल जाएंगे। इस सीरीज को हिंदी के साथ साथ तमिल, तेलुगु और कन्नड़ा लैंग्वेजेस में भी रिलीज किया जाएगा, तो अब हर कोई इसे एंजॉय कर सकता है। हाल ही में रिलीज हुई एटर्नल्स मूवी से वन डायरेक्शन वाले हैरी स्टाइल्स के कैरेक्टर इरोस का भी एक stand alone character poster release किया गया है, जो कि इस मूवी से रिलेटेड एक बहुत मेजर स्पॉइलर है। Spiderman No Way Home movie से भी एक brand new multilingual poster release हुआ है, जिसके साथ इसका एक ब्रांड न्यू ट्रेलर भी सोनी स्टूडियोज की साइड से रिलीज किया जा चुका है एंड वो सच में काफी ज्यादा औसम है। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। Spiderman No Way Home movie की बात हुई है तो इस मूवी के रिलीज होने से पहले ही इस मूवी के बॉक्स ऑफिस को लेकर बॉक्स ऑफिस एक्सपर्ट्स ने कुछ प्रेडिक्शंस रिलीज किए हैं, जिनके मुताबिक ये मूवी अपने ओपनिंग वीकेंड में ही अराउंड 135 मिलियन डॉलर्स से लेकर 185 मिलियन डॉलर्स तक का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर सकती है और साथ ही अपने टोटल डोमेस्टिक रन टाइम में इस मूवी का 375 मिलियन डॉलर से लेकर 525 मिलियन डॉलर्स तक का डोमेस्टिक कलेक्शन का अनुमान भी लगाया जा रहा है। बाकी असल में ये प्रेडिक्शन कितनी सही साबित होती है ये तो हमें दिसंबर मंथ में ही पता चल जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा, स्पाइडरमैन के एक्चुअल राइट सोनी स्टूडियोज के पास हैं एंड सोनी और मार्वल के डील के अकॉर्डिंग स्पाइडरमैन हमें Marvels की सिर्फ दो और मूवीज में देखने मिल सकता है, जिसमें पहली तो स्पाइडरमैन नो वे होम ही होगी और दूसरी शायद से Doctor Strange 2 multiverse of madness. लेकिन रूमर ये भी आई है कि मार्वल सोनी स्टूडियोज के साथ मिलकर एक और स्पाइडरमैन ट्रायोलॉजी की डील साइन करने वाला है, जिसमें 99% चांसेस हैं कि ट्रायोलॉजी मार्वल कॉमिक्स के एक और स्पाइडरमैन माइल्स मोराल्स को एमसीयू में इंट्रोड्यूस करेगी। इससे रिलेटेड काफी सारे हिंट्स हमें लंबे समय से देखने मिलते आ रहे हैं। साथ ही हाल ही में हुए टॉम हॉलैंड के एक इंटरव्यू में उन्होंने भी माइल्स मोराल्स के स्पाइडरमैन को एमसीयू में इंट्रोड्यूस करने की बात की, जिसमें उन्होंने कहा है कि शायद से अब उन्हें इस कैरेक्टर को प्ले नहीं करना चाहिए और ये बहुत अच्छा मौका है माइल्स मोराल्स के स्पाइडरमैन को एमसीयू में इंट्रोड्यूस करने का। बाकी बहुत से रूमर्स हैं कि एमसीयू में ऑलरेडी एक माइल्स मोराल्स के प्रोजेक्ट पर डेवलपमेंट शुरू हो चुका है। जैसे ही कोई कंफर्म अपडेट मुझे इससे रिलेटेड मिलती है, आप तक भी वो अपडेट बहुत जल्द पहुंच जाएगी। सिर्फ माइल्स मोराल्स ही नहीं बल्कि डेयरडेविल कैरेक्टर पर बेस्ड भी एक डिज्नी प्लस प्रोजेक्ट पर मार्वल स्टूडियोज की साइड से प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। लेकिन ये प्रोजेक्ट एक मूवी होगी या फिर एक सीरीज, इसके रिगार्डिंग अभी कोई अपडेट नहीं आई। बट हाँ, इतना कंफर्म्ड हो चुका है कि इस बार भी डेयरडेविल का रोल चार्ली कॉक्स ही प्ले करेंगे और इस बार डेयरडेविल भी ऑफिशियल एमसीयू टाइमलाइन का ही एक अहम पार्ट होगा। हाल ही में वो एक इंटरव्यू में एमसीयू के प्रोड्यूसर केविन फाइगे ने कहा है कि अब से एमसीयू की सभी सीरीज में भी ऑडियंस को अब एक नहीं बल्कि सभी मार्वल मूवीज की तरह दो पोस्ट क्रेडिट सीन्स देखने मिला करेंगे एंड इसकी शुरुआत बहुत जल्द रिलीज होने वाली Hawkeye सीरीज से ही हो जाएगी। डॉक्टर स्ट्रेंज 2 मूवी के भी कुछ रिशूट्स की कंफर्मेशन आई है, लेकिन ये कोई छोटे मोटे रिशूट्स नहीं बल्कि इन रिशूट्स को पूरा करने में चौंतीस दिनों का लंबा टाइम लगने वाला है। एंड रूमर्स ये हैं कि इन रिशूट्स में किन्हीं पुराने सीन्स को दोबारा से शूट नहीं किया जाएगा, बल्कि यहाँ उन कैरेक्टर्स और एक्टर्स की शूटिंग होगी जो पहले अपने बिजी शेड्यूल की वजह से शूटिंग के लिए नहीं आ सके थे। एंड इन्हीं रिशूट से रिलेटेड एक काफी बड़ी र्यूमर वायरल हो रही है। माना जा रहा है कि डॉक्टर स्ट्रेंज 2 मूवी के इन रिशूट्स के लिए ह्यू जैकमैन भी वुल्वरीन के रोल में वापसी कर सकते हैं। हालांकि एक साल पहले ह्यू जैकमैन से वुल्वरीन के रोल को लेकर बात की गई थी, लेकिन तब उन्होंने दोबारा वुल्वरीन का रोल प्ले करने से साफ मना कर दिया था। लेकिन मे बी अब बात बदल गई और हो सकता है कि वो हमें इस मूवी में वापसी करते नजर आ जाएं, लेकिन ऐसा होना लगभग नामुमकिन ही है। खैर, नेक्स्ट अपडेट पर आए तो हाल ही में 50 शेड्स ऑफ ग्रे मूवी के एक्टर जेमी डोर्नन और एमसीयू के प्रोड्यूसर केविन फाइगे के बीच एक मीटिंग हुई है, जिसके अकॉर्डिंग एक्टर जेमी डोर्नन भी बहुत जल्द हमें Marvels की मूवीज या फिर सीरीज में देखने मिल सकते हैं। लेकिन ये किस कैरेक्टर में हमें दिखेंगे ये बताना अभी भी बहुत मुश्किल है। इतना ही नहीं, केविन फाइगे और स्कारलेट जॉनसन साथ मिलकर एक न्यू अनटाइटल्ड मार्वल प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, जो कि ब्लैक विडो के कैरेक्टर से किसी भी तरह रिलेटेड नहीं है। एंड ब्लैक विडो मूवी की ही तरह इस मूवी को भी स्कारलेट जॉनसन खुद प्रोड्यूस करेंगी, साथ ही इसमें लीड रोल भी प्ले कर सकती हैं। बात करें Guardians of the Galaxy volume 3 movie की, तो एक्टर सिल्वेस्टर स्टैलोन ने इस मूवी के शूट से अपनी कॉस्ट्यूम के साथ ये फोटो अपने insta account पर शेयर किया है, जिससे ये तो कंफर्म हो ही जाता है कि वो इस मूवी में रिटर्न कर रहे हैं। लेकिन कुछ सोर्सेज के अकॉर्डिंग ये भी अपडेट मिली है कि उनका इस मूवी में पिछले दो मूवीज के कंपैरिजन में अच्छा खासा बड़ा रोल होने वाला है। Guardians of the Galaxy volume 3 movie से एक मेजर कास्टिंग अपडेट भी निकल कर आई है, जिसमें चुकवुदी इवूजी को किसी सीक्रेट रोल के लिए कास्ट किया गया है। ये किस सुपर हीरो या विलन का रोल प्ले करने वाले हैं, इससे रिलेटेड तो कोई इन्फो रिवील नहीं हुई, बट डायरेक्टर जेम्स गन के अकॉर्डिंग ये एक ऐसे कैरेक्टर को प्ले करेंगे जिसे काफी सारे ए लिस्ट एक्टर्स भी प्ले करना चाहते थे। एंड माना यह जा रहा है कि वो इस मूवी में सिल्वर सर्फर के रोल में हमें नजर आ सकते हैं।
खैर नेक्स्ट अपडेट पर आए तो वीनम टू मूवी के ऑफिशियल हिंदी एचडी प्रिंट की रिलीज डेट आ चुकी है, जो कि 23 नवंबर को सभी लैंग्वेजेस में वीओडी रिलीज की जाएगी और 14 नवंबर को इसे ऑफिशियल ब्लू रे प्रिंट के साथ भी रिलीज कर दिया जाएगा। इतना ही नहीं, quiet place part two movie भी इस मंथ 24 नवंबर को बुक माई शो स्ट्रीम पर हिंदी ऑडियो के साथ रिलीज हो रही है, जिसका मतलब है कि सेम डे ही आपको इसका ऑफिशियल प्रिंट देखने मिल सकता है। इसके साथ ही ड्यून मूवी की भी official Hindi HD release date आ चुकी है, जो कि थर्टी जनवरी को ऑफिशियल ब्लू रे प्रिंट के साथ रिलीज कर दी जाएगी। डिज्नी की अपकमिंग एनिमेटेड मूवी एनसांटो की ये बहुत सारे कैरेक्टर पोस्टर्स रिलीज हुए हैं, जिनके अकॉर्डिंग ये मूवी 24 नवंबर को सिर्फ थिएटर्स में रिलीज होगी। लेकिन खुशी की बात यह है कि उसके पूरे 30 दिन बाद यानी कि 24 दिसंबर को ये मूवी आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर भी देखने मिल जाएगी। Resident Evil Welcome to Raccoon City movie की रिलीज डेट में थोड़ी बहुत डिले हो गई है। ये मूवी अब 26 नवंबर को नहीं बल्कि 3 दिसंबर को सभी नजदीकी सिनेमाघरों में रिलीज की जाएगी और इस मूवी से ये कुछ मल्टीलिंगुअल पोस्टर्स भी रिलीज हुए हैं। डिज्नी पिक्सार की upcoming animated movie Turning Red का भी ये फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर अब रिलीज हो चुका है, जिसके अकॉर्डिंग इस मूवी को नेक्स्ट ईयर 11 मार्च को थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा एंड इसका फर्स्ट ऑफिशियल ट्रेलर भी अब यूट्यूब पर रिलीज हो चुका है। अगर अभी तक नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसे भी देख सकते हैं। वार्नर ब्रदर्स वालों की द मैट्रिक्स फिल्म फ्रेंचाइजी की upcoming movie the Matrix Resurrections का एक और ऑफिशियल पोस्टर अब रिलीज हो चुका है, जिसे इंडिया की मेजर रीजनल लैंग्वेजेस के साथ भी रिलीज किया गया। इस पोस्टर के अकॉर्डिंग इस मूवी को इंडिया के सभी थिएटर्स में 22 दिसंबर को रिलीज किया जाएगा, लेकिन बाकी देशों में ये मूवी सेम डे ही एचबीओ मैक्स पर भी रिलीज होगी। Netflix की साइड से काफी सरप्राइजिंग अपडेट आई है कि वो स्क्विड गेम को अब तमिल और तेलुगु लैंग्वेज में भी बहुत जल्द रिलीज करने वाले हैं, जिससे रिलेटेड इसका एक तमिल ट्रेलर भी रिलीज किया गया है। उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। मनी हाई सीजन 5 पार्ट 2 का भी ये फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर रिलीज हुआ है, जिसे थर्ड दिसंबर को Netflix पर हिंदी, इंग्लिश, तमिल और तेलुगु लैंग्वेजेस के साथ रिलीज किया जाएगा। आपने हाल ही में हुई जॉनी डेप और एम्बर हर्ड को लेकर हुई कंट्रोवर्सी के बारे में तो सुना ही होगा, जिसमें एम्बर हर्ड ने जॉनी डेप पर डोमेस्टिक वायलेंस की कंप्लेंट की थी, जिसके चलते जॉनी डेप को अपने सारे पॉपुलर रोल से हाथ धोना पड़ा था। तो इसी कंट्रोवर्सी पर बेस्ड बहुत जल्द एक दो एपिसोड्स की मिनी डॉक्यूमेंट्री सीरीज हमें डिस्कवरी प्लस प्लेटफॉर्म पर देखने मिलने वाली है, जिसका टाइटल जॉनी वर्सेस एम्बर रखा गया है। एंड इस कंट्रोवर्सी से रिलेटेड काफी सारी इन्फो आपको इस डॉक्यूमेंट्री सीरीज में देखने मिलेगी। Popular South Korean zombie movie Train to Busan को लेकर हॉलीवुड में एक रीमेक बनाया जा रहा है, जिसे एक इंडोनेशियन डायरेक्टर डायरेक्ट करने वाले हैं और इसका title Last Train to New York रखा गया है। एंड इस मूवी पर प्रोडक्शन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। पैरामाउंट प्लस प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली हेलो सीरीज का फर्स्ट टीजर भी अब यूट्यूब पर रिलीज हो चुका है, जो कि इसी नाम के एक बहुत ही पॉपुलर गेम की एक लाइव अडेप्टेशन सीरीज होगी, जिसे पैरामाउंट प्लस पर नेक्स्ट ईयर किसी अननोन डेट में सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही रिलीज किया जाएगा। डायरेक्टर गिलर्मो डेल टोरो की upcoming drama movie Nightmare Alley की सभी कास्ट के कुछ कैरेक्टर पोस्टर्स रिलीज हुए हैं, जिन्हें आप एक एक कर स्क्रीन पर देख सकते हैं। Netflix की डोंट लुक अप मूवी से भी इसका ये फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर और एक brand new Hindi trailer release हुआ है। साथ ही लुपिन के सीजन थ्री की प्रोडक्शन स्टार्ट होने की भी कंफर्मेशन मिल चुकी है, जिसकी अनाउंसमेंट करते हुए लुपिन सीरीज के लीड एक्टर ने शूट से ये फोटो शेयर किया। हाल ही में रिलीज हुई Netflix की mega budget action heist thriller movie Red Notice अब ऑफिशियल Netflix की बिगेस्ट ओपनिंग वाली मूवी बन चुकी है, जिसने पिछले सभी रिलीज हुई मूवीज को काफी पीछे छोड़ दिया है। एंड साथ ही इसके दो सीक्वल्स बनने की भी कंफर्मेशन मिल चुकी है, जिनकी शूटिंग नेक्स्ट ईयर से बैक टू बैक की जाएगी। इतना ही नहीं, एप्पल टीवी पर भी हाल ही में रिलीज हुई Tom Hanks starrer Finch movie भी पुराने सारे रिकॉर्ड्स तोड़कर एप्पल टीवी की बिगेस्ट ओपनर बन चुकी है, जो कि एक सर्वाइवल फैमिली ड्रामा मूवी है। अगर Netflix की लास्ट अपडेट की बात करें तो DC के टाइटन्स टीवी सीरीज के सीजन थ्री के भी हिंदी रिलीज होने की डेट अब रिवील कर दी गई है, जिसे इसके बाकी दो सीजन की तरह Netflix पर ही एट्थ ऑफ दिसंबर को रिलीज किया जाएगा। एंड इसका एक ब्रांड न्यू हिंदी ट्रेलर भी Netflix इंडिया की यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया गया है। DC के एक और पॉपुलर Netflix शो बैटवुमन के सीजन थ्री से निकोल काई की कैरेक्टर पॉइजन आईवी का भी फर्स्ट लुक शेयर किया गया। And in the last DC के one of the most successful CW show Superman and Lois के सीजन टू की रिलीज डेट भी अब रिवील हो चुकी है, जिसे नेक्स्ट ईयर ग्यारह जनवरी से ही हर वीक एक एक एपिसोड करके रिलीज किया जाएगा। और पिछले सीजन की तरह ये सीजन भी फिलहाल के लिए सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही रिलीज होगा। एंड बस इन्हीं कुछ न्यूज और र्यूमर्स के साथ इस वीक की सभी अपडेट्स का सेशन खत्म होता है। तो चलिए दोस्तों, ये थी हमारी इस वीक की सभी मेजर न्यूज़ अपडेट्स और छोटे बड़े सभी र्यूमर्स। आपको हमारी इस वीडियो में देखकर कुछ भी अच्छा लगा हो या मजा आया हो तो वीडियो को लाइक एंड इन अपडेट्स को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बाकी किस न्यूज़ या फिर किस अपकमिंग मूवी और सीरीज को लेकर आप सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए आए हो या अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और इसी तरह हॉलीवुड से पूरी तरह अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके साइड में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप हमारी नेक्स्ट अपडेट वीडियो बिल्कुल मिस ना कर पाएं। बाकी मिलते हैं जल्दी एक और न्यू वीडियो में कुछ और एक्साइटिंग न्यूज़ और न्यू मूवीज के साथ। Till then take care, over and out.